Hey guys, welcome back to my channel, myself Prachi and होने वाली सीएम प्राची। गाइस आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स। तो गाइस आप एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड से क्या समझते हो? तो गाइस जैसे कि हमारे डायग्राम में एक गर्ल बनी हुई है जो कि आपको दिख रही होगी गाइस, उसके बहुत सारे हाथ है और वो बहुत सारे काम कर रही है। तो गाइस एडमिनिस्ट्रेशन में अपन को बहुत सारे जनरल काम होते हैं गाइस, वर्ड्स को ध्यान देना, ऐसे बहुत सारे जनरल काम होते हैं गाइस जो हमको करने पड़ते हैं, ठीक है। जैसे कि कॉल्स अटेंड करना एंड अपने ग्राफ्स बनाना, लैपटॉप पे मेल्स चेक करना, फाइल्स देखना एंड ऑल। तो गाइस इतने सारे काम्स होते हैं एंड डिलीवरीज लेना, मीटिंग शेड्यूलिंग करना एक्सेट्रा, ठीक है। तो गाइस ये सारे काम जो होते हैं वो जनरल एडमिनिस्ट्रेशन के काम होते हैं जो कि एक, एक पर्सन या फिर एक टीम और ग्रुप ऑफ पर्सन करते हैं, ठीक है गाइस। तो जो ये काम होते हैं ना, तो गाइस अगर आपका एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है जिसमें आप नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स बनाते हो, तो guys it's really difficult to classify और लाइक बाइफरकेट कि हर प्रोडक्ट में कितना एडमिनिस्ट्रेशन का काम हुआ, because guys it is not economical feasible way to allocate a different product with different administration. अगर आपका ऑफिस अलग है देन इट्स मतलब चलता है, बट अगर आपका ऑफिस एक ही है एंड एक ही ऑफिस में आप सारे प्रोडक्ट साथ डील कर रहे हो, तो guys it's very and really difficult to अलग-अलग करना सारे ओवरहेड्स को, ठीक है। तो गाइस ये कैश हमको बताता है कि अपन कैसे चीज़ों को हैंडल करें एंड कैश जो है हमारी हेल्प करेगा, हमको सिखाएगा और अपन को बताएगा कि कैसे अपन को हर सिचुएशन से निकलना है, ठीक है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताऊँगी कि एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड से अपन क्या समझते हैं अकॉर्डिंग टू our definition, ठीक है। डेफिनेशन के हिसाब से मैं आपको बताती हूँ। तो गाइस हमेशा ये जनरल मैनेजमेंट का काम होता है, ठीक है, हमेशा स्पेसिफिक नहीं, जनरल मैनेजमेंट का काम होता है, ठीक है। और जो ओवरहेड होता है ना उसमें से अपन को हमेशा एक्सक्लूड करना होता है production overhead, because guys production overhead जो रहता है ना वो डायरेक्टली लग सकता है, है ना, क्योंकि कौन सा प्रोडक्ट में डायरेक्टली कौन सा प्रोडक्शन हुआ है, हो सकता है आप, आपकी दो यूनिट हो, एक सर्विस सेक्टर, दो सेक्टर हो, एक सर्विस सेक्टर हो और एक प्रोडक्शन सेक्टर हो, तो इसमें तो प्रोडक्शन लगेगा ही नहीं, है ना। तो इसीलिए गाइस प्रोडक्शन ओवरहेड जो रहता है उसको हमेशा हटाकर अपन एडमिनिस्ट्रेशन को देखते हैं, क्योंकि ये ओवरऑल काम कवर करता है ना, और प्रोडक्शन वाला सिर्फ प्रोडक्शन से रिलेटेड रहता है, तो दैट्स वाई अलग-अलग रखते हैं अपन, ठीक है। बट गाइस प्रोडक्शन में अपन एडमिन को ऐड कर सकते हैं, याद रखना, मतलब जो प्रोडक्शन हो रहा है वो बहुत बड़ी चीज़ है, उस पर अपन एडमिन को ऐड कर सकते हैं, बट जो एडमिन है उस पर अपन प्रोडक्शन को ऐड नहीं कर सकते। इज दैट क्लियर? ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपन।
आगे गाइस अपन कैसे मेजर करेंगे, मतलब मैम मेजर मतलब कैसे अपन इसको नापेंगे। जैसे कि अपन खरीदने जाते हैं एप्पल्स खरीदने गए तो वन के जी एप्पल चाहिए आपको, तो मेजर कर रहे हो ना अपन, I want one K G apple, तो वैसे ही मेजर कैसे करते हैं अपन अपने एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड को। तो गाइस एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड जो रहता है वो एग्रीगेट में रहता है, एग्रीगेट रहेगा सारे रिसोर्सेज का, ठीक है, जिसमें जनरल मैनेजमेंट और एडमिनिस्ट्रेशन मैनेजमेंट दोनों आता है, ठीक है। जनरल को ऐड करोगे आप, एडमिनिस्ट्रेशन को ऐड करोगे एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड्स पे, ठीक है। अगर आपका कोई लीज्ड एसेट्स है, अगर आपने कोई एसेट्स लीज पे लिया है ना, और अगर वो ऑपरेटिंग लीज है, ठीक है, तो इंटायर रेंटल जो भी आपको अमाउंट है, दो टाइप की लीज होती है गाइस, आपने सुना ही होगा, लीज दो टाइप की होती है, एक ऑपरेटिंग होती है और एक फाइनेंस होती है। तो गाइस जो ऑपरेटिंग लीज होती है वो शॉर्ट टेन्योर के लिए होती है, और फाइनेंस लीज जो होती है वो लॉन्ग टेन्योर के लिए होती है, और मतलब उसकी इकोनॉमिकल लाइफ कवर हो जाए उतनी लाइफ होती है उसकी, ठीक है। तो देखा जाए तो अपना ऑपरेटिंग लीज अगर होता है तो गाइस उसका पूरा रेंटल जितना भी आ रहा है आपका, उसमें अपना एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड को भी ऐड कर देंगे, ठीक है। बट गाइस अगर आपका फाइनेंस लीज है तो फिर गाइस उसको अपन कैसे करते हैं, फाइनेंस कॉस्ट पे ले लेते हैं। इसका बहुत बड़ा रीजन गाइस ये भी है कि जो रेंटल वगैरह का काम होता है वो एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड पे ही आता है, और ऑपरेटिंग लीज जो रहती है ना वो एकदम शॉर्ट टेन्योर के लिए रहती है। That's why will take as a rental income and then will take is in administration. But guys जो फाइनेंस लीज होती है वो बहुत बड़ी होती है एंड बहुत लंबे समय के लिए रहती है, तो इट्स लाइक जैसे कि लोन वगैरह होता है या फिर अपना लॉन्ग टर्म असेट होता है, वैसे टाइप का हो जाता है ना, तो दैट्स वाई उसको अपन फाइनेंस कॉस्ट एज अ काउंट करते हैं। याद रखना एग्जामिनेशन में ट्विस्ट आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। गाइस अगर आपका कोई सॉफ्टवेयर है तो उसको कैसे लोगे, सॉफ्टवेयर है तो कैसे लोगे बताओ। अगर आपने घर पे बनाया उसको परचेज किया है, लाइसेंस है, या आपने बोलकर बनवाया है। फिर से बता रही हूँ, कोई घर घर पे बनाया है, परचेज करके लाया है, आपने लाइसेंस लिया है या फिर आपने बोलकर बनवाया है, ठीक है, तो उसको सबको आप क्या करोगे, एमोटाइज करना है आपको, उसकी जितनी भी कॉस्ट रहेगी उसको आपको एमोटाइज करना है उसकी लाइफ के हिसाब से, ठीक है, उसकी लाइफ के हिसाब से आप उसको एमोटाइज कर दोगे। देन सर्विस जो रहती है एडमिनिस्ट्रेशन सर्विस, जैसे कि फ़ोन कॉल वगैरह की है उठाना, तो वो सारी जो खर्चा आते हैं उसके, है ना। Proceed from outside shall be determined as invoice. अगर आपने बाहर से वो काम कराया, समझ लो कॉल सेंटर वाले को हायर करते हैं लोग, है ना, तो कॉल सेंटर तो एक पर्टिकुलर एरिया पे रहता है और फिर वहीं से लोग बात करते हैं, तो अपन हायर भी कर सकते हैं उसको, तो जितना उनको सैलरी दे रहे हैं या फिर अपन वो सर्विसेज अगर परचेज कर रहे हैं तो जो इनवॉइस प्राइस है प्लस टैक्सेस वगैरह जो अदर एक्सपेंसेस इंक्लूडेड वाले, ठीक है, तो वो सबको अपन मान लेंगे कि वो कॉस्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन सर्विस है। अगर अपन सर्विस को खरीदते हैं ना तो उसका जो प्राइस रहता है ना उसको ही अपन मानते हैं, ठीक है, कॉस्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज।
देन गाइस अपना कॉस्ट को कैसे असाइन करेंगे ये पढ़ेंगे अब। How to assign our cost, cost को कैसे असाइन करना है। तो गाइस अगर आप डायरेक्टली ट्रेस कर पा रहे हो कि आपकी कॉस्ट का ऑब्जेक्टिव में क्या है, अगर आप डायरेक्टली ट्रेस कर पा रहे हो वो भी इकोनॉमिकल फिजिबल वे में, ठीक है, इकोनॉमिकल फिजिबल वे में। गाइस आई होप आपने लेक्चर्स देख रहे हो ध्यान से, तो आपको ये टर्म्स से वाकिफ हो गया कि इकोनॉमिकल फिजिबल वे क्या होता है, ठीक है। तो अगर आप डायरेक्टली देख पा रहे हो क्या ये तो सामने सामने में दिख रहा है, तो अगर आप डायरेक्टली देख पा रहे हो तो फिर आप उसको वैसे असाइन कर दो। एंड देन गाइज अगर आप वैसे नहीं देख पा रहे हो डायरेक्टली तो उस चीज़ का आने का कोई तो कॉज होगा, ठीक है, और उसका कोई बेनिफिट कोई रिसीव कर रहा होगा। ये दोनों में से जो भी आपको लग रहा है उसके हिसाब से असाइन कर दो। मतलब जैसे कि अगर आपने कोई भी एडमिनिस्ट्रेशन का काम करवाया तो समझ लो कि आपने कॉल्स उठाने के लिए रिसेप्शनिस्ट को रखा है, ठीक है, तो जो रिसेप्शनिस्ट है वो उसको रखे हो, ठीक है, तो वो उसको रखने का कोई रीज़न होगा, आपका आपने कोई प्रोडक्ट अपना लॉन्च किया होगा और उसको उसके उसके आफ्टर सेल सर्विसेज के लिए कॉल्स अटेंड करने के लिए एंड क्वेरीज के लिए, फीडबैक के लिए आपने रखा है रिसेप्शनिस्ट, तो ये कॉज है कि इस प्रोडक्ट के वजह से इसको रखा गया है। या फिर गाइस इस रिसेप्शनिस्ट जो थी हमारी वो अभी तक प्रोडक्ट ए में डील करती थी एंड अब बी में भी डील कर रही है, ठीक है, तो अब बी में भी डील कर रही है तो बेनिफिट कौन रिसीव कर रहा है, बेनिफिट अब बी भी रिसीव कर रहा है और ए भी कर रहा है, तो जो दोनों लोग बेनिफिट रिसीव कर रहे हैं उन दोनों के में जितना बेनिफिट रिसीव हो रहा है उसके अकॉर्डिंगली अपॉर्शन कर देंगे, ठीक है। या तो जिसके वजह से आया है उसके में कर दो पूरा साइन, या तो जो लोग फायदा उठा रहे हैं उन दोनों के में कर दो apportion. Is that clear? Then guys आप प्रेजेंट कैसे करोगे चीज़ों को, दिखावा कैसे करोगे, तो आप सेपरेटली हेड पे दिखावा कर सकते हो। अगर आप कर सक, कर पा रहे हो separately then well and good, बहुत बढ़िया, ठीक है। अगर नहीं कर पा रहे हो तो आप मटेरियलिटी के हिसाब से ना हेड डिटेल्स में डाल दो, मतलब हेड वाइज आप डाल सकते हो मटेरियल, जितना मटेरियल है उसके अकॉर्डिंगली, ठीक है। देन गाइस आप क्या बताओगे, डिस्क्लोज क्या करोगे, सबको क्या बताओगे कि मैंने इस बेसिस पे, मैंने इस बेसिस पे असाइन किया है। यहाँ पे मैंने अभी बताया ना आपको बेसिस कि आप कॉज इफेक्ट, बेनिफिट रिसीव या इकोनॉमिकल फिजिबल वे, तीन बेसिस थे ना। तो आप पहले में यही बताओगे मैं कौन से बेसिस से फॉलो किया मैंने, फिर जो इम्प्यूटेड कॉस्ट था उसको मैंने इंक्लूड किया है, क्योंकि गाइस इम्प्यूटेड कॉस्ट एडमिनिस्ट्रेशन में आता है।
तो गाइस चलो डिस्क्लोजर डिस्कस कर लेते हैं। डिस्क्लोजर में सबसे पहले हमको बताना पड़ेगा कि हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड है उसको किस बेसिस में हम लोग असाइन किए। हमेशा गाइस पहला डिस्क्लोजर यही रहता है। देखो अपन असाइनमेंट करते हैं ना तो हमको बहुत सारे वेज पता होते हैं कि अपन ओवरहेड ले लेते हैं या अपन कॉज एंड इफेक्ट ले लेते हैं या हम लोग बेनिफिट रिसीव ले लेते हैं।
ठीक है, तो जैसे कि हमको पता है तो हमको ये बताना पड़ेगा कि हमने कौन सा तरीका लिया असाइनमेंट करने का, ठीक है। आप लोग को सेम पॉइंट्स हमेशा याद करने पड़ेंगे, बस आपको ये टाइटल चेंज करना रहेगा हर डिस्क्लोजर में। तो आप ट्राई कीजिएगा कि आप ये पूरी वर्डिंग्स याद कर लो सो दैट आप हर में अच्छे से चिपका पाओ, ठीक है। फिर आपको बताना है कि इम्प्यूटेड कॉस्ट अगर कोई सी थी तो क्या थी वो, है ना। आपको बताना पड़ेगा कि हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज है जिसमें हमने डील किया है वो कितना है, रिलेटेड पार्टी से हमने क्या-क्या ट्रांजैक्शन किया है, हमको ऐसी कौन-कौन सी सब्सिडरी ग्रांट्स रिसीव्ड हुई हैं, ठीक है, समझ रहे हो ना, ये सारे डिस्क्लोजर देने पड़ते हैं अपन को। फिर क्रेडिट रिकवरी क्या हुई, मतलब क्रेडिट आपने दिया था उसकी रिकवरी हुई होगी आपको, तो कितनी रिकवरी हुई है, ऐसा कोई एबनॉर्मल पोर्शन है, आपको ये बताना होगा। एंड कोई भी पेनल्टी अगर आपकी है, डैमेजेस है, तो आपको वो सब बताना है। तो अपन क्विक रिकॉल कर लेते हैं क्योंकि ये सारे पॉइंट्स एकदम कॉमन है, हर केस में आते हैं, तो अपन को ये याद करना है, ठीक है। तो कैसे याद करोगे, देखो सबसे पहले आप सोचोगे कि मैंने असाइनमेंट किया तो किस बेसिस में किया है, अरे कोई इंप्यूटेड कॉस्ट तो नहीं थी, फॉरेन एक्सचेंज में डीलिंग नहीं, नहीं मैंने तो नहीं किया, रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन हाँ हाँ चलो बता देते हैं इनके साथ किया था हमने, सब्सिडी ग्रांट तो हमको रिसीव ही नहीं हुई, क्या बताएँ, क्रेडिट रिकवरीज तो हुई थी वो बता देते हैं।